आमतौर पर पहाड़ों में जो गांव हैं वो पानी की समस्या से, सिंचाई वाली समस्या से जूझते हुए गांव हैं। सभी गांवों तक सिंचाई की व्यवस्था नहीं है। इसको लेकर के इसका एक वैकल्पिक रास्ता हम लोगों ने निकाला है, पॉलीथीन सीट के द्वारा टैंक बना करके और उसमें पानी जमा करना और उससे सिंचाई करना। तो ये जो टैंक हम देख पा रहे हैं, ये टैंक जो है हमारा, ये बुरांसी गांव में पॉलीथीन से बना हुआ ये टैंक है, जिस टैंक में हम लोगों ने एक गड्ढा खोदा है, उसको लीपा है और उसके ऊपर पॉलीथीन शीट बिछाई है और इस पॉलीथीन शीट में जो है पानी भर लिया गया है। और इस तरह के टैंक बरसाती पानी को जमा करते हैं, इस तरह के टैंक जो है हमारे छत के पानी को जमा करते हैं और ये एक तरह से किसान के पास एक अपनी एक सुरक्षा है और इसमें बहुत लागत नहीं आती है। लागत के नाम पर सिर्फ इसमें जो है ये पॉलीथीन शीट जो है यही एक लागत है और बाकी सारा काम किसान, महिलाएं, सारे लोग अपने हाथ से इसको कर लेते हैं।
टैंक से तो हमें कहना चाहिए करीब अस्सी परसेंट फ़ायदा हो रहा है पानी के उससे या बागवानी के उससे, या मान ली जाए गाय बच्चों के पीने योग्य पानी भी इसमें हो जाता है। जैसे हमने आज ये टैंक भर दिया है तो इसमें करीब हम दो रोज़ या तीन रोज़ तक ये गाय बच्चों के यूज़ के लिए भी इस पानी को ले लेते हैं। बाद में बचा खुचा जो पानी है, फुलवारी है, जैसे पेड़ पौधे हैं या अपने फसल के रूप में ले लेते हैं। इससे हमें कहना चाहिए कि सरल रूप में ये कहूँ मैं, हमारी आय का एक दुगना साधन जैसा भी महसूस हो रहा है।
यहाँ की भूगोल के हिसाब से छोटे-छोटे टैंक बनाते हैं। ज़्यादातर हमारा जो टैंक है वो 10 फीट लंबा, 10 फीट चौड़ा और 5 फीट गहरा होता है और इसमें करीब 10 से चौदह हज़ार लीटर के बीच में पानी आता है।
पूरी एक प्लानिंग के साथ करा गया है। जब तक वो टैंक ठीक से उसकी खुदाई उस नाप में, उस आकार में और उस तरह की स्मूथ लिपाई नहीं हुई, तब तक हमने उनको पन्नी उपलब्ध नहीं करवाई। तो उसका फ़ायदा ये रहा कि जैसे किसान जल्दी में उनका मिल ही रहा है फ्री में, तो गड्ढा खोद करके सीधे पन्नी डाल देता है। तो उसमें कई सारे कांच या पत्थर के टुकड़े या नुकीली लकड़ी के टुकड़े हो सकते हैं, जो बाद में पानी का प्रेशर आएगा वो उसको फाड़ देगा। अगर उसको अच्छे से लिपाई करते हैं, कुटाई करते हैं, तो पन्नी की लाइफ बढ़ जाती है। यहाँ पर 2010 से 21 करीब ये 10-12 साल हो रहे हैं, हमारी टैंक अब भी चल रहे हैं।
पहाड़ का जो भूगोल है वो इस तरह का है कि आप पानी को बहुत बड़ी मात्रा में बचा नहीं सकते हैं और पानी बहुत तेज़ी के साथ नीचे को भाग भी जाता है बरसात का पानी, और हमारे पास ऐसा कोई स्रोत भी नहीं है जिससे हम लोग सिंचाई का ठीक से हर खेत तक पानी पहुंचाने का और दूसरा कोई तरीका नहीं है। और जो सीमेंट और दूसरी टेक्नोलॉजी है वो अब फेल हो गई है। ये सबको पता है कि सीमेंट के टैंक जो है वो एक समय के बाद बुरी तरह से ख़राब हो जाते हैं और उसको रिपेयर करना बहुत महंगा है।
सूखा होने के साथ साथ जल स्रोत कम होने के उससे तो हमें यही एक उपयोगी ये समझ में आ रही कि ये रेन water जो है पॉलीथीन टैंक है, इससे हमारा थोड़ा बहुत चल सकता है। हमें यही एक सुलभ साधन थोड़ा समझ में आ रहा है कि मतलब इससे हम थोड़ा जल एकत्र कर सकते हैं, इससे फ़ायदा हो सकता है।
तो ये एक ऐसा टेक्निक है जो जो बहुत सरल है और हर किसान के लिए बहुत आसानी से उपलब्ध है। हर खेत में, हर घर में इसको किया जा सकता है और इसको करने से कोई भी छोटा किसान वो अपनी आय को बहुत अच्छे से बढ़ा भी सकता है।
अगर एक काश्तकार के पास अगर दो तीन चार भी अगर वो बना ले इसको जल अगर एकत्र करके, शायद मेरे को लगता है कि किसान शायद वो आय उसकी कुछ आगे बढ़ सकती है।
सरकार की तरफ से इस तरह के टैंकों को प्रोत्साहित करने के लिए कम से कम हमारे पास कोई योजना नहीं है। ये लोगों के द्वारा, समुदाय के द्वारा अपना प्रयास है। समुदाय के लोगों ने इसमें चंदा इकट्ठा किया और उस चंदे को इकट्ठा करके हम लोग पॉलीथीन सीट खरीद के लाए हैं और वो सीट अब हम उन किसानों को उपलब्ध करा रहे हैं जो किसान इसका उपयोग पानी बचाने में और अपनी खेती में इसका उपयोग करेंगे। हम ऐसे किसानों को इसको उपलब्ध करा रहे हैं।